प्रोग्राम टॉप शोरी के साथ मैं हूँ आपके में इसमान मदिहा आबिद अली नादिन आज लहोर की हवा भी होई है सुरज भी वैसे ही निकला है और चरिंद परिंद भी वैसे ही है लेकिन हवा में एक चाश मीसी है क्यों क्योंके 14 अगस्त करीब है आज़ादी का दिन आने वाला है और लोग अपने एक वलवले के तहट इस जशने आज़ादी को मनाने के लिए भरपूर तरीके से तयार है आज की टॉप स्चोरी भी आज़ादी स्पेशल पे मनसिर होगी कि किस तरह से लाहोरी आज़ादी को सेलिबरेट करते हैं और लाहोर के लोगों में आज़ादी का मतलब किस तरह से भरा हुआ है वो किस तरह से बयान करते हैं कि आज़ादी उनके लिए क्या है तो चलिए प्रोग्राम का पकाईदा आगास करते हैं और अपने पाक बतन को इस सब्स हलाली जंडे को एक ट्रिब्यूट पेश करते हैं हमारे साथ इस वक मौझूद हैं सुहेल कैसर सहाब इसे पहले मैं सुहेल कैसर सहाब से गुफ्तू का आगास करूँ आप देख सकते हैं कितना बड़ा सब्स हलाली पर्चम मेरे अकब में लगा है और ये लोगों का वालेहाना महबत का इजहार करने का तरीका है किस तरह से वो आजादी को सेलिबरेट करते हैं सुहेल कैसर सहाब जबाने सदे आम हैं कि वो कौमे जबुहाली का शिकार हो जाती है जो अपनी तारीख भुला देती है लेकिन हमें फकर होना चाहिए कि हमारे हाशरे खान्दगी बहुत कम है लेकिन आजादी का मतलब एक मोची को भी मालूम है और एक अफसर को भी मालूम है ये बात आप विल्कल ठीक है कि वो जिन्दा कौमे जो होती है वो अपनी तारीख को हमेशा याद रखती है और तारीख को याद रखना ही उनकी बगा का जामिन होता है जो अपनी तारीख को भूल जाती है समझेए कि जो हमारा हाल अगर अच्छा नहीं है तो इसका मतलब है कि हमारा माज़ी से भी रिष्टा कमजोर है जिसके बाइस हम इस हाल को पहुंचे हैं और ये जो जशन अजादी की सेलिबरेशन है असल में ये एक अजम की तजदीद भी होती है कि हर साल जब हम सेलिबरेट करते हैं तो अपना ये अजम भी दोहराते हैं कि जिस मकसद के लिए हमने पाकिस्तान हासल किया था उस मकसद को हम पूरा करके रहेंगे और अगर हम से किसी जगा पर कोई चूख हुई है कोई कोता ही हुई है तो आएंदा साल उसको दूर करने की कोशिश करेंगे और मैं आपको बताओं कि हर चीज के दो मकास्द होते हैं मतलब अगर हम जशन अजादी के हुआले से बात करें लेकिन एक इसके पसे परदा जो चीज है कि वो मकसद याद करना उस मकसद की तजदीद करना जिसके लिए पाकिस्तान हाजल किया गया था और ये सोचना कि क्या हम उस जो इसके पसे परदा एक अंसर कार परमा है क्या उसको भी पूरा कर रहे हैं या नहीं और मैं अगर ये कहूँ कि उसमें हम काफी पीचे हैं तो शायद ये घलत नहीं होगा ठीक है हम यहाँ पर लोगों से बात करना शुरू करते हैं बहुत सारे लोग हैं अच्छा बचों को अफैसिनेट करते हैं ये चीजें लेकिन हम देखते हैं कि बड़े भी उसी जोश जजबे से ये जो फ्लैग्स हैं और इस तरह की चीजें हैं वो लेते हैं और मैं भी अपने साथ पाकिस्तानी फ्लैग रखती हूं हमेशा और जब भी कोई ऐसी ट्रांस्मिशन का मौकर मिलता है तो मेरे पर्स में सी ये फ्लैग निकलता है मुझे ये फ्लैग अपने पास रखने का बहुत शोक है इसे तरह से अफसर हो मोची हो या फिर कोई आम काम करने वाला शक्स हो आपसे फ्लैग्स लेकर जाते हैं झो गरीब आदमी है इसलिए मूध हो कोई ऐसी मेंैं कोई आम आदमी आप क्रश्स कार रहा है इसकी क्या वजा है इसकी वजा है जो गाड़ी या वाले ये पाकिस्तान को काम मांते है जो गरीब आदमी है उसको अपने मवतन से पयार है अच्छा सर कैसे सब सेकेंड करेंगे इस बात को आप ये मतलब किसी हद तक तक तो इसको शायद ये ठीक कह रहे हो लेकर मसला ये है कि अमीर हो चाहे गरीब हो अपने वतन से तो सब को ही प्यार है सिर्फ जो इजहार का अंदाज होता है उसमें एक फर्क होता है मुझे लगता है जो अमीर शक्स है वो ब्रैंडिट सूट पहन लेगा और ब्रैंड के कपड़े वाइट कलर के ले आएगा और जो ब्रैंड लॉंच होगी जो लॉन लॉंच होगी अमीर खवातीन वो पहनेंगी और उनका अपना तरजे अमल होगा, अपना एक तरीका होगा आजादी को सेलिब्रेट करने का है। आपने इसको पहना है। आपने पाकिस्तानी होने का और महबत का इजार करने के लिए आप एक अगर मैं कहूं जोरदार नारा लगा दें पाकिस्तान जिन्दाबाद का तो कितनी जोर से लगाएंगे पाकिस्तान! पाकिस्तान जिन्दाबाद! पाकिस्तान जिन्दाबाद! पाकिस्तान जिन्दाबाद! आफ्स्तानं जिन्दाबाद! बहुत ज्यादा लोग इसको इमान है शोक से लेके जाए यह भी देख रही हूँ कि हम महंगी चीज़ें फ्रोख्त करें नहीं यह महंगी नहीं बिल्कुल अपने हिसाब से जो हमें बच्चे तानी चाहिए उसके जरीया से हम बच्चों को हरामी खलाना चाहते हाद कलाल की कम मारके तो वह पहनेंगे ऑफिस में तो यह पहन लूँगी आप बिल्कुल पहने हैं हम भी वही यह देखे ना यह जैसे यह बड़ा अच्छी चीज़ें यह बच्चों की स्टीक है चोट-चोटे बच्ची अपस में अच्छा इसके साथ गटका तो खेल नहीं सकते हैं कर रहा है किसी का अंदास कदरे मुक्तलिफ है लेकिन इसमें चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो उसकी वज़ा यह हमदिया के यह हम सब समझते हैं कि पाकिस्तान है तो हम है हमारा वजूद पाकिस्तान से ही है और उनसे पूछ कर देखिए जिनके पास जमीन का कोई टुकड़ा नहीं है अब देखे पचे टर लेज़े नीचे लेनegenया हमने अपना कोमी पर समय हम उठाकी रखेंगे यह बतायों आए इन सेल कैसी हो रही है सेल अची हो रही है और बच्चे आरहें ज्यादा यह बड़े बड़े आ रहे हैं, बच्चे दिए आ रहे हैं जल्दी से पाकिस्तान जिन्दाबाद का नारा लगाओ पाकिस्तान जिन्दाबाद बहुत ख़ब सर्थ यहां भी मैंने देखा है किfund यहां पे face painting के लिए brushes हैं और face painting बहुत मकबूल है आप face painting में करते हैं हाँ कार भी देते हैं लेकिन जादा लोग जो है ना वो अपने गार दिजा करना वो कर रहे हैं अच्छा ठीक है यह फेस पेंटिंग के लिए ब्रशेस और इसके इलावा यहाँ पर फेस पेंट भी पड़े में यह फेस पेंट है और कल आप देखिएगा किस तरह से नौजवान जो है वो फेस पेंट करके और मोटर साइकलों पे रेली निकालेंगे यह एके लाहॉरियों का अंदाज है जशने आजादी मनाने का अब क्या लेंगे आप यहाँ से क्या चीज़ सेलेक्टिर रेंगे इशर्ट लेने आया हूँ और कुछ बैज बगरा लेने आया हूँ